सीरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है को दस साल से ज्यादा का वक्त हो चुका है लेकिन ये सीरियल आज भी लोगों की दिलों पर राज कर रहा है अगर सीरियल को फैशन के नजरिये से देखें तो आपको वैडिंग के लिए यहां कई सारे आइडियाज मिल जाएंगे ये रिष्टा क्या क्या लाता है कि सभी दुलहनों यानि अक्षरा से लेकर वेडिका तक का ब्राइडल लोग बेहत खुबसूरत रहा तो चलिए मिलते हैं शो कि उन्हीं ब्यूटिफुल ब्राइड से वैसे तो इस सीरियल में अक्षरा से खानिया यानि हिना खान कई बार ब्राइडल लोग में दिख चुकी हैं लेकिन हमारे लिए उनका पहला ब्राइडल लोग ही फेवरिट है अक्षरा की बीटी नायरा की शादी कार्थी के साथ होती है अगर आपने ये सीरियल देखा होगा तो आप जानते ही होंगी कि इनकी शादी काफी हटके थी जिसमें नायरा का ब्राइडल लोग काफी खुबसूरत था हमें तो उनका मांग ठीका काफी संदाया सीरियल में कीर्थी के शादी अक्षरा के बेटे नक्ष से होती है तो जाहिर सी बात है कि डारेक्टर बाबू इनका ब्राइडल लुक स्पेशल तो रखेंगे ही न इस सीरियल में गायू नेतिक की भाजी होती है जिनके ब्राइडल लहेंगे के ब्लाउस की स्लीव को लॉंग रखा गया और टॉप टू बॉटम रेट ही रेट है आपको बता दें कि शुरू में इन्हें कार्तिक से प्यार हो जाता है लेकिन बाद में पता चलता है कि कार्तिक और नायरा एक दूसरे से प्यार करते हैं और फिर कहानी बदल जाती है मांसी कार्तिक के चाचा की बेटी होती है मांसी के ब्राइडर लुक में चौड़ी माथा पट्टी को काफी हाइलाइट किया गया है इनके लहेंगे का कलर गोल्डन है और नमबर 6 वेदिका शो में ये दुलहनिया नई नई है अभी हाल फिलहाल ही वेदिका और कार्तिक के शादी हुई है इनका लहेंगा ओरेंज कलर का था और जूल्वी भी काफी हैवी रखी गई थी वैसे तो नायरा और अक्ष्रा का वेदिंग लुक सबसे ज्यादा पसंद आता है लोगों को लेकिन आपको किसका लुक बेस्ट लगता है हमें कमेंट करके ज़रूर बताईए